Good morning all of you. आज हम हमारी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन से चैप्टर नाइन कबीर की साखियाँ पढ़ेंगे। इन साखियों के रचनाकार है कबीरदास जी। सबसे पहले हम कबीरदास जी का जीवन परिचय देखते हैं। यह आपके बुक में नहीं है। चलिए देखते हैं जीवन परिचय। कबीरदास जी के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियाँ किंवदंतियाँ प्रचलित हैं। कहा जाता है 1398 में काशी में उनका जन्म हुआ और 1518 के आसपास मगहर में देहांत। यहाँ कबीरदास जी के जन्म के बारे में निश्चित कोई निश्चित कोई ईयर बताया नहीं गया है। कोई कहता है तेरह सौ में उनका जन्म होता है, कोई कहता है चौदह सौ में, कोई पंद्रह सौ में, इस तरह से बातें बताई गई है, इस तरह से बताया गया है। तो उनके जन्म के बारे में ऐसा कोई निश्चित नहीं है कि हाँ वो इसी साल उनका जन्म हुआ है। कबीरदास जी ने विधिवत शिक्षा नहीं पाई थी, परंतु सत्संग, पर्यटक तथा अनुभव ने उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। भक्तकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि कबीर की रचनाएँ मुख्यतः कबीर ग्रंथावली में संग्रहित है, किंतु कबीर ग्रंथ में उनकी रचनाओं का संग्रह बीजक बीजक ही प्रामाणिक माना जाता है। कुछ रचनाएँ गुरु ग्रंथ साहिब में भी संकलित हैं। कबीर, कबीरदास जी अत्यंत उदार, निर्भय और सदगृहस्थ संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव और कर्मकांड का खंडन किया। उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की। ईश्वर प्रेम, ज्ञान और वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग और साधु महिमा के साथ आत्मबोध और जगतबोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। कबीर की भाषा की सहजता ही उनकी काव्यात्मकता की शक्ति है। जनभाषा के निकट होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को तरल ढंग से व्यक्त करने की ताकत है। यह था कबीरदास जी का जीवन परिचय। चलिए अब हम पढ़ेंगे कबीरदास जी की साखी और और उसका अर्थ भी देखेंगे। चलिए सबसे पहले हम फ़र्स्ट साखी पढ़ेंगे। जाति न पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान। मोल करो मोल करो तलवार का, पड़ा रहन दो म्यान।
चलिए सबसे पहले सांखी पढ़ेंगे। जाति न पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान। मोल करो तरवार का, पड़ा रहने दो म्यान। चलिए सबसे पहले इसका, इसके शब्दार्थ देखते हैं। साध, साधु या सज्जन, साधु या सज्जन पुरुष, मोल, मूल्य या कीमत, तरवार, तलवार, म्यान, तलवार रखने का कोष या तलवार रखने की जगह। जगह मीन्स जिसमें तलवार रखा जाता है वो खोल। चलिए सबसे पहले अर्थ देखते हैं। प्रस्तुत साखी में कबीरदास जी ने मनुष्य के जाति से, मनुष्य के जाति से अधिक उनके ज्ञान को महत्व दिया है। कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य को किसी साधु या सज्जन से उसकी जाति नहीं पूछनी चाहिए, बल्कि उसके ज्ञान के बारे में, उसके ज्ञान के बारे में मीन्स साधु के ज्ञान के बारे में पूछना चाहिए, क्योंकि तलवार खरीदते समय तलवार की धार देखी जाती है, उसका म्यान नहीं। उसका मीन्स तलवार का म्यान नहीं। तलवार खरीदे खरीदते समय तलवार की धार देखी जाती है, उसके, उस तलवार को रखने वाला जो खोल होता है वह नहीं देखा जाता। इसका इसका मतलब है हमें ज्ञानी मनुष्य से ज्ञान लेना चाहिए। वह किस जाति का है, कैसा दिखता है, वह किस जाति का है, कैसे दिखता है, यह नहीं सोचना चाहिए। चलिए दूसरी सांखी पढ़ेंगे। आवत गारी एक है, उलटत होई अनेक। कह कबीर नहीं उलटिए, वही एक की एक। चलिए सबसे पहले इसके शब्दार्थ देखते हैं। गारी, गाली, अपशब्द, उल्टत, पलटत, आवत, आते हुए, होई, होती, अनेक, बहुत सारी। चलिए इसका अर्थ देखते हैं। प्रस्तुत सांखी में गाली गाली सुनकर भी, अपशब्द सुनकर भी शांत रहने की सीख दी गई है। कबीरदास जी कहते हैं कि गाली देने वाले व्यक्ति को अगर उत्तर में गाली न दी जाए तो वह गाली देकर शांत हो जाता है। इसके विपरीत यदि गाली सुनने वाला व्यक्ति, इसके विपरीत यदि गाली सुनने वाला व्यक्ति जवाब में गाली देता है तो ऐसे ही एक एक कर कर वह गालियाँ अनेक हो जाती है, जिससे लड़ाई झगड़ा होना निश्चित होता है। कबीरदास जी कहते हैं कि चुप रहकर लड़ाई झगड़े को रोका जा सकता है। चलिए थर्ड साखी पढ़ेंगे। माला तो कर में फिरे, जिभी फिरे मुख माही, मनुआ तो दहु दिसी फिरे, यह तो सुमिरन नाही। चलिए इसके शब्दार्थ देखते हैं। कर, हाथ, जिभी, जीभ, मनुआ, मन, फिरे, घूमना, दहु दिसी, दस दिशाएँ, सुमिरन, स्मरण, ईश्वर की भक्ति। चलिए इसका अर्थ देखते हैं। कबीरदास जी ने इस साखी में भक्तों के मन की चंचलता पर रोक लगाने को कहा है। कबीरदास जी कहते हैं कि ढोंगी साधुओं के हाथ में माला होती है और वे मुँह से मंत्रों का जाप करते रहते हैं, किंतु उनका मन कहीं और होता है। उन्हें भगवान की भक्ति, उन्हें भगवान की भक्ति नहीं कहा जा सकता। जो हाथ में माला फेरते हैं और मुँह से मंत्र जाप करते दिखते हैं हमें हमें ऐसा लगता है कि वह भगवान की भक्ति करते हैं। हमें वो सिर्फ दिखता है, पर वह मन से कहीं और होते हैं और दिखाते कुछ और हैं। इसे भगवान की भक्ति नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ईश्वर की भक्ति के लिए मन को वश में रहना आवश्यक होता है। कल हम दूसरी साखियाँ पढ़ेंगे।